लोग भी ना बंदा देख करके और शक्ल देख कर बोलते हैं। Tum sher ki tarah रहो, शेर की तरह जियो, किसी की खुद ही हिम्मत नहीं पड़ेगी तुम पर आक्षेप आपत्ति करने की। पहली शर्म तो तभी आ जानी चाहिए जब कोई आकर के तुम्हारे मसलों में हस्तक्षेप करे। बात यह नहीं है कि उसने जो भी कहा वो सही है गलत, बात यह है कि उसने जो भी कहा उसने कह कैसे दिया। ज़रूर तुमने ही ऐसे सिग्नल दिए हैं कि मैं कमज़ोर आदमी हूं और मुझसे कोई कुछ भी कह सकता है। तुमने अपना ब्रांड ऐसा लुचुर पुचुर बना क्यों रखा है और ऊपर से दूसरों की शिकायत कर रहे हो, फलानों ने आके मेरे साथ बड़ी ज़्यादती कर दी।
नहीं उस चीज़ से मतलब उस चीज़ से लड़ना कैसे लाइक।
लड़ने की ज़रूरत ही नहीं है। तुम्हें ऐसा हो जाना है कि किसी की हिम्मत ही नहीं पड़े तुमसे ये सब बातें बोलने की। देखो, बीमारी भी कमज़ोर आदमी पर हमला करती है। सबसे पहले ये समझो कि दूसरे तुम में कमज़ोरी देख रहे हैं ना, इसीलिए तुम पर चढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। अगर वो तुम में कमज़ोरी देखेंगे ही नहीं तो तुम पर चढ़ने की कोशिश भी नहीं करेंगे। और अगर तुम्हारे ही माँ बाप हैं और कमज़ोरी देख रहे हैं तो कमज़ोरी होगी भी। वो बिल्कुल तुम्हारी असलियत से वाकिफ़ हैं, उन्हें दिख रहा है कि ये लड़का तो है ही कमज़ोर, तो इसका हाथ उमेट सकते हैं, इसके कान भी मरोड़ सकते हैं। नहीं तो 26 साल के जवान पर कौन धौंस चला सकता है?